हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू खाना आज हम बना रहे हैं साउथ इंडियन डेश मींडू वड़ा तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम लेंगे एक कपोहा उसे भिगो लेंगे और उसे अच्छी तरह से पीस लेंगे बैटर बनाने के लिए हमें लगेगा देड़ कप चावल का आटा, आदा कप रवा, एक कप पोहा जो हमने पीस लिया था और देड़ कप दही इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे आदे गंटे के लिए छोड़ देंगे कैबेच, कैरेट, बीट रूट इन सब को अच्छी तरह से घीस लेंगे और अदरग भी थोड़ी सी घीस लेंगे तो सबसे पहले दालेंगे हम दो चमच देल, उसमें दालेंगे थोड़ी सी राई, गिसेवे गाजर, बीट रूट, कैबेच और थोड़ी सी अदरग जो हमने घीस लिया था वो भी दाल लेंगे और उसे अच्छी तरह से मिक्स करेंगे नमक अपने टेस्ट के हिसाब से दालेंगे, थोड़ी बीन्स भी दाल सकते हो, यह ऑप्शनल है, उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे आप देख सकते हो, हमारे वेजिटेबल पक चुके है, अब हम इसे बैटर में एड़ करेंगे बैटर में इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, जो हमारा बैटर है, मिन्दू अड़ा का वो कलर चेंज हो गया है, रेड कलर हो गया है अब हम इसमें डालेंगे एक चमत सोडा मिन्दू अड़ा का शेफ देने के लिए हमें थोड़ा अपने हाथ को पानी लगा लेना है और थोड़ा सा बैटर लेकर उसे बीच में स्पेस करना है और फिर उसे तवे में फ्राइ करना है तो आप देख सकते हो हमारा मेंदू अड़ा है, वो रेड कलर है वो रेड कलर इसले हुआ है क्योंकि हमने यहां पर बीट रूट यूज किया था तो हमारे मेंदू अड़ा सब रेडी हो गया है, इसे गोल्डन ब्राउन करना है अब हम कोकोनेट की चटनी बनाएंगे, कोकोनेट, हरा दनिया, रसून, अदा कटोरी, भुनीवी चने की दाल, थोड़ी सी इमली, नमक, अपने टेस्ट की हिसाब से दाले और थोड़ा सा पानी दाल कर इसे अच्छी तरह से पीस ले, इसे जाधा पत्ला नहीं करना है, थोड़ा थिकी रखना है अब हम इसे बगा रेंगे, दो से तीन चमच ओईल लेंगे, उसमें दालेंगे एक चमच राई, एक चमच जीरा, और थोड़े से कड़ी पत्ता दाल कर इसे अच्छी तरह से पकाएंगे अब हम इसे चट्नी में दाल देंगे, तो हमारा ये बनकर ररी हो गया है, इंस्टेंट मेंदू अड़ा विद चट्नी अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस वीडियो को जादर से जादर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए कमेंट करके हमें ये जरूर बताईए कि आपको इस वीडियो कैसा लगा है, और हाँ, हमारे फूट के वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए, इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें, और बेल आइकन पे क्लिक करके, और पे क्लिक करना ना मुले, खाना ऐसे बनाना, या बिकित अणा जरूर करना